प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी 12 जनवरी को महराश्ट का दौरा करेंगे इस दौरान प्रधान मंत्री महराश्ट में 30,500 करोड से ज्यादा की लागत की कई विकास परियोजनाओं का उदगाटन, लोकारपन और शिरान्यास करेंगे विकास की रफ्तार बढ़ाने के लिए प्रधान मंत्री अटल बिहारी वाचपेई, शिवडी, नहवा, शेवा, अटल सेतु का उदगाटन करेंगे करिब 17,840 करोड रुपए की लागत वाला अटल सेतु देश का सबसे लंबा पुल होने के साथ सबसे लंबा समुदरी पुल भी है उदगाटन से पहले अटल सेतु से न्यूस 24 की ये ग्राउंड रिपॉर्ट देखिए देश का सबसे बड़ा समुदरी पुल मुंबई ट्रांस हार्बर लिंक बन कर पूरी तरह से तयार है बारा तारिक को प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी इसका उदगाटन करने वाले हैं ये पुल मुंबई और नवी मुंबई को जोड़ेगा मैं आपको पुल की जो खासियत है वो बताऊंगा इससे पहले मैं आपको दिखाना चाहता हूँ किस तरह से जो मुंबई है साउथ मुंबई है खास तोर पर नवी मुंबई से किस तरह से जुड़ जाएगा कैसे मुंबई और नवी मुंबई की दूरी कम हो जाएगी यह हम आपको दिखा रहे हैं और कितना सांदार पूल बना है यह आपको दिखा रहे हैं देखे कि इसको स्वर्गी प्रधानमंति अटल विहारी बाजपेई के नाम पर अटल विहारी सेतु नाम दिया गया है और लगबग 5.5 किलो मीटर जमीन पर है तो आप समझ सकते हैं कि कितना सांधार पूल है ये मुंबई वासियों का ड्रीम था कि मुंबई और नवी मुंबई के जो दूरी है वो कम हो काफी समय से 70 के दसक से चर्चा चल लए थी कि मुंबई और नवी मुंबई को जोडने वाला ए अलागे कोबीड के कारण इसके काम में थोड़ी सुस्ती आई थोड़ा देर लगा लेकिन अब पूरी तरह से तयार है और 12 तारिकों मुंबई और नवी मुंबई के लोगों की सेवा के लिए ये पूरी तरह से खुल जाएगा अगर इस पूरे पूल के खासियत की बात करे तो six lane pull है, दोनों तरफ से तीन-तीन lane है और एक जो lane है ओ सर्विस lane है और कई सारी इसमें खासियत है अभी हम city पार्ट में हैं और यहां से हम आगे की भी दूरी तय करेंगे और आगे आगे आपको बताएंगे कि आगे इसमें क्या-क्या खासियत है अटल सेतु को बनान में करीब 20 हजार करोड रुपए खर्च के गए हैं और इस से मुंबई और जो नवी मुंबई की दूरी है वो करीब 20 से 25 मिनट की रह जाएगी अगर इस रोड की खासियत की बात करें तो यहां पर 100 किलो मीटर की रफ्तार से गाड़ियां चल सकती है एक अनुमान लगाया जा रहा है कि करीब 70 हजार गाड़ियां डेली यहां से गुजरेंगी और देखे कि यह पूरी तरह से साउथ मुंबई से नवी मुंबई को कनेक्ट करता है तो जो नवी मुंबई का जेन पिटी है इसके अलावा जो प्रस्तावित एयरपोर्ट है इतना ही नहीं अगर आपको मुंबई गोवा हाइवे पर जाना हो चाहे मुंबई पूने हाइवे पर जाना हो सब कुछ आसान हो जाएगा इस ब्रीज को बनाने में करीब 5 साल का वक्त लगा है और बता जाता है कि करीब 20 हजार करोड रुपे खर्चा है हलाकि ये ब्रीज थोड़ा पहले तयार होना था लेकिन कोवीट के कारण इसको बनाने में थोड़ी देरी जरूर हुई इसके अलावा देखे कि यहाँ पर पर्यावर्ण का भी खास ध्यान रखा गया है ब्रीज के दोनों तरफ आपको देखेंगे तो sound barrier लगाया गया है यह sound barrier इसलिए लगाया गया है कि यहाँ पर बड़ी संख्या में flamingo birds आती है इन flamingo birds को देखने के लोग आते हैं तो इसका भी पूरी तरह से ध्यान रखा गया है कि जो lights है वो lights ऐसी लगाई गई है कि सिर्फ bridge पर light पड़े नीचे light न पड़े यानि कि जो पंक्छी है इसके लावा मचलिया है उनको कोई इसका effect न हो इसका ध्यान रखा गया है कई सारी जो खुबियां है इस bridge में बनाई गई है इस ने bridge से लोगों की जिन्दगी तो आसान होगी साथी पर्यावन का भी पूरा ध्यान रखा गया है यहाँ पर देखे कि जो bridge इंड हो रहा है तो किस तरह से यहाँ पर तीन lane कहां कहां जाएगी यह दरसाया गया है देखे कि यह जो lane है वो मुंबई port और सिवडी जा रही है जो दूसरी lane है वो मंत्राले के लिए बनाई गई है तो तीनो lane यहाँ पर दिखाया गया है कि तीनो lane से अगर आपको जाना है तो कहां कहां कैसे कैसे जा सकते है और तीन लेन आने के लिए भी बनाया गया है तो कहीं कहीं पूरा ध्यान रखा गया है लोगों की सुविधाओं का पूरा ध्यान रखा गया है और इसको कैसे जो वेस्टन मुंबई है उसको कैसे कनेक्ट करना है इसका भी पूरा ध्यान रखा जा रहा है यही कारण है कि सिव पर लगाए गए हैं वह आर्टी फिसियर इंटेलिजेंस से लैस हैं